हेलो आपर बिल्बन स्वागत अब सभी का एक और नई वीडियो में और दोस्तों करोना की दूसरी लेहर में योगी सरकार ने फिर से एलान किया है कि वो पिछली बार की तरह सर्मिकों के एकाउंट में धकेल वाले जो हैं जो पटरी के पास रहते हैं उनको मासिक धनरासी उन उनकों बोजन देगी तो इसमें सिर्फ उन्होंने सिर्फ टूइट किया है बाकी बताया नहीं कि किन-किन लोगों को यह पैसे मिलेंगे और क्या आविदन हो करना पड़ेगा क्या करना पड़ेगा तो वो सब में आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि यह रुपे किन लोगों को मिलेंगे किन लोगों को नहीं मिलेंगे तो चले फिर स्टाट करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले मैं आप लोगों को याद दिला दूँ कि Covid-19 जब फैला था तो 2020 में योगी सरकार ने एलान किया था कि वो सर्मिकों के एकांट में धकेल लगाते हैं उनके एक अकांट में रुपे दिये गई थे और स्रम्य भाग में कैसे रिष्टेशन करना होता है कैसे आप कार्ड बना सकते हैं अपना उस वीडियो का लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिसक्रप्शन में दे दूँगा तो आप घर बैटे ही अपना स्रम्य भाग का जो है उसमें अलिगण में रहता हूँ यहां पर धकेल वाले हैं उनका रिष्टेशन होता है नगर निगम में तो उनी लोगों के अकाउंट में रुपे दिये गई थे जिनका रिष्टेशन था नगर निगम में अब उसी तरीके से आप करुना की दूसरी लेर है और योगी सरकार ने फ और जब यहां से क्वाइंटिन करने के बाद जो है मुझे एक महीने का जो है मेरी धन्डासी है वो दी जाएगी एक हजार रुपे देते हैं वो दी जाएगी और भोजन देंगे दूसरी चीज बोला गया है इसमें धकेल वाले जो हैं तो धकेल वाले वही हैं जिनका में दे दूँगा और आप अपना स्रम भाग में रिज्टेशन कर लीजिए दूसरी चीज मैं यह कहना चाहूंगा कि सभी लोगों के अकाउंट में तो एक हैर रुपे नहीं आते हैं जैसे कि अगर 50,000 लोगों ने रिज्टेशन करा रखका है स्रम भाग में अलीगर से तो